तो ये देखिए, लेकर आ गई हूँ मैं ये अमेजिंग सी रेसिपी जो आपको मैं पहले ही बता चुकी थी कि सर्दियों की ख़ास रेसिपी है ये। पार्टी और शादियों में बहुत बनाई जाती है। तो आ गई है METHI MATAR MALAI। जी हाँ, METHI MATAR MALAI की रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। बहुत ही रिच सब्जी बनती है ये। एक बार अगर आप खा लेंगे तो बार बार पार्टी में बनाना चाहेंगे। तो चलिए, अगर आपको ये रेसिपी बनानी है तो मेरा पूरा वीडियो वॉच कीजिएगा। बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए ये देखिए, चार बड़े साइज़ के मैंने रेड टमाटर लिए हैं और चार बड़ी बड़ी हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा काट के ले लिया है। और ये है मेथी फ्रेश, जिसको मैंने अच्छे से धो के काट के रखा है। फ्रेश क्रीम ली है एक कटोरी और कुछ 10 से 12 पीसेस काजू के हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये गैस पर ऑलरेडी मैंने तेल कढ़ाई में डाल रखा था, गैस ऑन भी है, तो जीरा डाल दिया है मैंने थोड़ा सा, और ये टमाटर, हरी मिर्च और अदरक, इनको हम थोड़ा सा पहले सॉफ्ट करेंगे। और इसके साथ ही मैं इसमें ये काजू भी डाल देती हूँ। तो काजू भी इसमें थोड़े से रोस्ट हो जाएँगे। तो इनको हल्का सा हमें सॉफ्ट करना है, उसके बाद हमें मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इनको चलाना है। और थोड़े थोड़े से हम इसमें मसाले डाल देंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है, आधा चम्मच से भी कम, और आधा चम्मच से भी कम मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है। और हल्का सा नमक डाला है, बस थोड़ा सा सॉफ्ट करने के लिए, क्योंकि नमक हमें बाद में भी डालना है तो ध्यान से डालिएगा। अब इसे हम थोड़ा सा कवर कर देते हैं, क्योंकि कवर कर देंगे तो जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी ये। तो फिर से चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट हो गए हमारे टमाटर। तो अगर इस तरीके से आप रोस्ट कर कर अगर आप मिक्सर ग्राइंडर में ये पेस्ट को चलाएंगे और टमाटर, हरी मिर्च, अदरक के, तो जो आपकी ग्रेवी बनेगी वो काफ़ी रिच बनेगी। तो ये देखिए हमारा टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, काजू भी इसमें रोस्ट हो गया है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो अब हम गैस ऑफ करके इसे निकाल लेते हैं। थोड़ा सा ठंडा होने पर इसे चला लेंगे मिक्सी में, अच्छा सा इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने सारा मिक्सी में चला लिया है ये टमाटर, हरी मिर्च, अदरक और काजू का पेस्ट। और अब वापस उसी कढ़ाई में मैं फिर से तेल डालूंगी। कढ़ाई को क्लीन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बस उसमें मसाला ही है, तो इसे क्लीन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसी में वापस आप तेल डाल दीजिए। गैस को कर दिया है मैंने ऑन। और तेल को गर्म होने के बाद फिर से हम थोड़ा सा इसमें जीरा डालेंगे। तो ये इस तरीके से आप देख सकते हैं तेल गर्म हो रहा है हाथ लगाकर। तो अब इसमें मैं थोड़ा सा जीरा डाल दूँगी और जीरा अच्छे से हमारा चटक गया है। तो ये सारा पेस्ट अब इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी।
और अब इसको हमें जो इसका मेन पॉइंट है कि अच्छे से हमें इसे मसाले को रोस्ट करना है। जितना अच्छे से आपका मसाला रोस्ट हो जाएगा, उतनी बेहतरीन आपकी METHI MATAR MALAI की सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। तो ये मैं इसे कवर करके इसीलिए चला रही हूँ जिससे कि ये आसपास काफ़ी छिटकता है तो वो नहीं छिटकेगा। शुरुआत में जैसे ही हम डालते हैं तो आसपास काफ़ी छिटकता है। तो अब वापस से फिर इसमें मैंने मसाले डाले हैं, ये देख सकते हैं आप, एक चम्मच भर के मैंने धनिया पाउडर डाला है, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर है। तो अब इसे आप अच्छे से चलाइए, बस आपको इसे कंटिन्यू चलाना है जब तक ये मसाला हमारा अच्छे से भुन नहीं जाता है। बीच बीच में आप थोड़ा सा रुक भी सकते हैं, लेकिन इसे छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि अगर हम इस तरीके से चलाते हुए इस मसाले को भूनेंगे तो काफ़ी अच्छा मसाला हमारा भुनकर तैयार होगा। और जितना अच्छा मसाला बन जाएगा हमारा ये पेस्ट भुन जाएगा, उतनी हमारी सब्ज़ी भी बेहतरीन बनकर तैयार होगी। तो इसका कलर और टेक्सचर एकदम से चेंज हो जाएगा कुछ देर बाद। तो मैं आधा कवर करके ही फिर से चला रही हूँ क्योंकि ये ऊपर काफ़ी छिटक रहा है। तो इस तरीके से आप चला सकते हैं, तो आपके ऊपर भी नहीं आएगा। काफ़ी हद तक हमारा मसाला भुनकर तैयार हो गया है। ये देखिए, अब आपको मैं पास से दिखा रही हूँ बिल्कुल कैमरे से। ये देखिए काफ़ी मसाला हमारा भुन गया है। बस इसी तरीके से हमें चाहिए। अब ये कढ़ाई छोड़ने लगा है, ये इस तरीके से देखिए, बस इससे ज़्यादा नहीं भूनना है। और अब हमने जो फ्रेश क्रीम ली थी वो भी मैं इसमें डाल दूँगी। घर की मैंने फ्रेश मलाई थी वही मैंने मिक्सी में चला लिया है, मैं आपको बता रही हूँ। अगर आपके पास फ्रेश मलाई नहीं है तो आप जो अमूल की क्रीम आती है वो भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर घर की मलाई है तो आप वही डालिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और दूसरी बात ये है कि जैसे ही आप मलाई डालें तो उसके बाद आपको कंटिन्यू चलाना है जब तक उसमें बबल्स ना आ जाएँ। मलाई डालने के बाद आपको बिल्कुल रोकना नहीं है, नहीं तो मलाई फट सकती है और पूरी METHI MATAR MALAI की सब्ज़ी है ख़राब हो जाएगी। और उसी बाउल में जिसमें ये पेस्ट था उसी में मैंने पानी लेके थोड़ा सा पानी डाल दिया है। पानी मैं इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालूँगी क्योंकि इसकी ग्रेवी मुझे थोड़ी सी थिक चाहिए। तो ग्रेवी आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं जैसी आपको चाहिए। और ये मटर है, ये मैंने पहले से ही बॉईल करके रखी थी। तो मटर आप इसमें डालें तो बॉईल करके ही डालें, क्योंकि मटर को थोड़ा सा गलने में काफ़ी टाइम लगता है। तो मटर को आप गर्म पानी में पहले से बॉईल करके रखें। और ये अब मेथी है वो भी मैंने इसमें डाल दी है। अब इसको मैं अच्छे से चला लूँगी।
ये देखिए अच्छे से मैंने चला लिया है। सर्दियों में ये सब्ज़ी बहुत पसंद की जाती है, मक्के की रोटी के साथ तो बहुत ही tasty लगती है। नमक भी मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल दिया है, थोड़ा सा नमक हमने पहले भी डाला था, इसीलिए मैंने इसमें थोड़ा ही नमक डाला है, बहुत ज़्यादा नमक नहीं डाला है। और अब इसे मैं पकने दूँगी थोड़ी देर। तो ये देखिए अच्छे से इसमें उबाल आ गया है, लेकिन अभी थोड़ा सा हमें और पकाना है। जितनी सब्ज़ी हमारी ये पकेगी, जितनी ये ग्रेवी पक जाएगी हमारी, उतनी सब्ज़ी भी हमारी रिच बनेगी। तो थोड़ा सा और पका लेती हूँ मैं इसे। और इसे चलाना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, बीच बीच में आप इसे चलाते रहिए, ऐसा नहीं है इसको काफ़ी बार, जितनी बार सब्ज़ी आप चलाएंगे उतनी सब्ज़ी आपकी अच्छी बनेगी। तो अब ये सब्ज़ी अच्छे से बॉयल हो चुकी है, ग्रेवी में भी काफ़ी आपको चेंज लग रहा होगा। देखिए एकदम थिक ग्रेवी हो गई है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब थोड़ी सी ऊपर से मैं कसूरी मेथी और डालूंगी, क्योंकि मेथी तो हमने डाली है, लेकिन जो कसूरी मेथी होती है ना, उसकी खुशबू ही अलग होती है। थोड़ी सी ऊपर से डाल देंगे तो एकदम टेस्ट चेंज हो जाएगा। थोड़ा सा डाला है मैंने गरम मसाला। ये देखिए कितनी बढ़िया खुशबू आ रही है। खुशबू तो मैं आपको बता नहीं सकती हूँ, लेकिन बहुत ही अच्छी खुशबू है। थोड़ा गरम मसाला मैं और डाल देती हूँ। और ये देखिए सर्व कर दी है मैंने सब्जी। कितनी बढ़िया और लाजवाब सब्जी बनकर तैयार हुई है। थोड़ी सी फ्रेश क्रीम जो बची हुई थी वो मैंने इसमें थोड़ी सी ऊपर से गार्निशिंग कर दी है। आप चाहें तो करें, अगर नहीं पसंद है तो कोई बात नहीं है। बहुत ही tasty सब्जी बनती है, राइस के साथ में बहुत अच्छी लगती है। लेकिन अगर एक चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, अगर आपके पास काजू नहीं है तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप मूंगफली थोड़ा रोस्ट कर लीजिए, उसके छिलके निकाल कर उसका पेस्ट बना लीजिए, वो भी वही काम करेगी जैसे कि काजू काम करता है। और अगर मूंगफली भी नहीं है तो आप ग्रेवी में थोड़ा सा बेसन भून के डाल दीजिए, तब भी आपकी ग्रेवी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। ये काजू के मैंने सब्स्टिट्यूट दिया है आपको, और अगर काजू है, आपको काजू पसंद है तो वो डालिए, काजू तो बेहतरीन है ही है। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। आगे बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेकर आने वाली हूँ, तो प्लीज़ फिर देर किस बात की है, फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा आगे और बहुत सारी यम्मी रेसिपी देखने के लिए।
Thank you for watching.